तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel total learning में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सामान्य विज्ञान से कुछ एमसीक्यूज़ को करने वाले हैं, जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, बहुत ही मज़ा आने वाला है और बहुत सारे एमसीक्यू को करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, जल्दी जल्दी से आप सभी लोग इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और प्रतिदिन दोस्तों हमारे साथ आप सभी लोग आठ बजे शाम में जुड़ सकते हो लाइव क्लास को ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। यूट्यूब पर ये क्लासेज होती है इसी चैनल पे, तो जल्दी से जाकर के आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लो और साथ ही दोस्तों Telegram channel को ज्वाइन कर लो, जो कि Total Learning से बना हुआ है। जो लोगो हमारे यूट्यूब पर है वही लोगो हमारे टेलीग्राम पे भी है, ठीक है, ताकि आपको वहाँ पे एक्स्ट्रा स्टडी मटेरियल के साथ साथ आपको साथ ही साथ क्लास का पीडीएफ और क्लास का रूटीन वगैरह मिलते रहता है कि कितना बजे से कौन सा क्लास हो रहा है। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आ रहा है दोस्तों, कहता है, देखिए क्वेश्चन नंबर वन आ गया, कहता है व्यापारिक कॉर्क प्राप्त होता है। जो व्यापारिक कॉर्क होता है वो कहाँ से प्राप्त होता है, जल्दी से आप लोग आंसर बताइए जी। ऑप्शन नंबर ए है फ्लोएम से, ऑप्शन नंबर बी है कॉर्क कैबियम से, ऑप्शन नंबर सी है जाइलम से, ऑप्शन नंबर डी है संवहन कैबियम से। क्या होगा राइट आंसर? चलिए दोस्तों मिलाइएगा सभी लोग आंसर। हाँ जी, व्यापारिक कॉर्क कहाँ से प्राप्त होता है, तो वो होता है कॉर्क कैबियम से ही, ठीक है, कॉर्क कैबियम से कॉर्क प्राप्त होता है, हमें ध्यान रखना है आप सभी को। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा राइट, बहुत अच्छा। चलिए ठीक है, याद हो गया। चलिए जी क्वेश्चन नंबर दो की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर दो कहता है दोस्तों, क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं। कहता है वृक्ष की आयु ज्ञात करने की सबसे अच्छी विधि है। तो ये कौन सा वृक्ष कितना साल का है उसको हम लोग कैसे ज्ञात करते हैं, किस विधि से ज्ञात करते हैं, उस विधि का क्या नाम है, ये बताना है। चलिए ऑप्शन नंबर ए है शाखाओं की संख्या ज्ञात करके हम लोग क्या कर सकते हैं, आयु ज्ञात कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी है वलयों की वार्षिक वलयों की संख्या ज्ञात करना, ठीक है, अगर हम लोग वार्षिक वलयों की संख्या ज्ञात करते हैं तब हमें आयु ज्ञात हो जाती है। या ऑप्शन नंबर सी आपके सामने है वृक्ष पर उपस्थित पत्तियों की संख्या गिनकर, या ऑप्शन नंबर डी आपके सामने है वृक्ष का व्यास या ऊंचाई ज्ञात करने के बाद वृक्ष की आयु का पता लग जाएगा हमें। किसके कारण, जल्दी से बताइए आप सभी लोग, देख लीजिए बढ़िया से ऑप्शन। चलिए ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है।
सोच समझ के आप सभी लोग उत्तर दीजिएगा दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है और इसी टाइप से क्या आपके paramedical में पूछा जाता है। तो आप सभी लोग उपस्थिति को पूरा बढ़ाइए, डेली बढ़ाइए दोस्तों, और कोऑपरेट करिए। मुश्किल से बीस तक, 20 मिनट 25 मिनट का क्लास चलता है, इससे तो ज़्यादा जाता नहीं है। और इस 20 से 25 मिनट में हम लोग सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा दे दें और आप लोग को, आप लोग ये सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा हम लोग ले लें, है ना। यही होना चाहिए, जितना ज़्यादा नॉलेज लीजिए। चलिए यहाँ पे देखिए जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, हाँ जी ऑप्शन नंबर बी, वार्षिक वलयों की संख्या ज्ञात कर लेते हैं तो दोस्तों हमें क्या हो जाएगा, वो क्या होगा, मतलब कि वृक्ष की आयु हमें मिल जाएगी, ठीक है, याद रहेगा। और जो वृक्ष की आयु कैसे निकालेंगे मालूम है, वार्षिक वलय को संख्या ज्ञात करेंगे और जो संख्या होगा वो हमारा क्या होगा, वो आयु कहलाएगा। और साथ ही दोस्तों मैं बता दूं कि इसकी विधि को, यानी कि वृक्ष की आयु ज्ञात करने की विधि को हम लोग क्या कहते हैं, डेंड्रोक्रोनोलॉजी, ठीक है। क्या नाम रखिएगा, याद रखिएगा। देखिए मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, डेंड्रो, डेंड्रोक्रोनोलॉजी, क्रोनोलॉजी, ये नाम है दोस्तों पौधों में आयु ज्ञात करने की विधि को कहते हैं, ठीक है, डेंड्रोक्रोनोलॉजी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके स्क्रीन पे आ गया है, कहता है पादप में जल के परिवहन का कार्य कौन करता है। यानी कि दोस्तों पेड़ पौधे में जल को लाना ले जाना किसका काम है। ऑप्शन नंबर ए है काट्रेंस, सॉरी कॉन्ट्रैक्स, ऑप्शन नंबर बी है कैबियम, ऑप्शन नंबर सी है फ्लोएम, ऑप्शन नंबर डी है जाइलम। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से बताइए, बहुत ही आसान सवाल है दोस्तों और इसी टाइप से आपके paramedical में पूछेगा। चलिए देखिए जी राइट आंसर, पादप में जल के परिवहन का कार्य कौन करता है दोस्तों, तो वो कौन करता है जी, हाँ जी ऑप्शन नंबर डी जाइलम, ठीक है, जाइलम। यहाँ से ध्यान रखिए जाइलम फ्लोएम में आपको बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है कि जल का परिवहन फ्लोएम करेगा या जाइलम करेगा। तो देखिए मैं यहाँ से एक सुपर ट्रिक बता देता हूँ। यहाँ पे क्या है जी, कौन चीज ले जा रहा है, जल ले जा रहा है ना, जल ले जा रहा है ना, तो जल यानी कि जाइलम जो है जो है, तो जाइलम जल लेके जाएगा, और अगर लास्ट बचा फ्लोएम तो फ्लोएम तो खाना लेके जाएगा। दो गो चीज में खाना और पानी, यही दो गो मिल रहा है। तो खाना तो अगर ख-, ए, जल यानी कि जाइलम जल लेके जाएगा तो खाना फ्लोएम लेके जाएगा, सीधा बात, ठीक है, याद रखिएगा।
आपको पता होना चाहिए जाइलम कहाँ होता है, तो ये जड़ में पाया जाता है। फ्लोएम कहाँ होता है, तो तना में पाया जाता है, ठीक है। तना से शाखाओं में ये सब जाता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो जल होता है वो ज़मीन से निकालना रहता है, और ज़मीन से निकालने का मतलब कि जड़ में रहना चाहिए, और जड़ में जाइ-, जाइलम क्या होता है, जड़ में उपस्थित होने के कारण ज़मीन से जल को तीरता है और हमें पत्तियों तक किसी भी कारण से पहुंचा देता है और वो खाना बनाने लगती है। इसीलिए पत्तियों का, पत्तियों को रसोई घर कहा जाता है, ठीक है। पौधों का रसोई घर किसे कहा जाता है मालूम है? पत्तियों को कहा जाता है। क्वेश्चन आ सकता है तो आप सभी को याद रखना है। चलिए नॉर्मल सा क्वेश्चन था। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे कहता है कपास रेशे पौधे के किस भाग में पाए जाते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कपास रेशे पौधे के किस भाग में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए है तने की छाल के तंतु, ऑप्शन नंबर बी है जड़ के फ्लोएम तंतु, ऑप्शन नंबर सी है बीजों पर अधिचमड़ी रोग, ऑप्शन नंबर डी है जल की काष्ठीय तंतु। जो कपास रेशा होता है पौधा के किस भाग में पाया जाता है, आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिएगा सभी लोग आंसर मिलाइएगा। जो कपास होता है दोस्तों वो बीजों पर अधिचमड़ी रोग के भाग में पाया जाता है, ठीक है। कहने का मतलब जब बीज जो होता है ना ये ऐसे टाइप से होता है, तो इसके अंदर जो होता है क्या होता है, रुई भरा होता है, ठीक है। इस तरीके से पेड़ रहेगा आपका तो इसके अंदर भरा रहेगा, तो वही उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी बीजों पर अधिचमड़ी रोग के, ठीक है। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे कहता है निम्नलिखित में से, देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। कहता है निम्नलिखित में से अंकुरण के लिए सामान्यतः किसकी आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। अंकुरण करने के लिए, ठीक है, अंकुरण होने के लिए निम्नलिखित में से किसका आवश्यकता नहीं है। ऑप्शन नंबर ए है प्रकाश, ऑप्शन नंबर बी है पानी, ऑप्शन नंबर सी है हवा, ऑप्शन नंबर डी है ताप। जल्दी से बताइए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देखिएगा, हाँ जी ऑप्शन नंबर ए वाले का राइट है प्रकाश होगा, ठीक है, बहुत अच्छा, ठीक है दोस्तों। देखिए अंकुरण कह रहा है ना, अंकुरण करने के लिए हमको प्रकाश की जरूरत है ही कहाँ है। मेन जो मेन भूमिका निभाता है वो पानी। अगर देखिए जैसे कि चना को आप लोग, जैसे कि चना होता है उसको आप लोग पानी में रख दोगे ना बहुत दिन के बाद, तो उसमें से मालूम है वाइट वाइट, जैसे कि ये चना हुआ, ठीक है, थोड़ा सा फिगर में डाउट रहेगा, यहाँ से वाइट वाइट ऐसे करके निकल जाता है, ऐसे करके, तो ये जो निकलता है ना यही क्या होता है, अंकुरण कहलाता है, ठीक है, अंकुरण यही कहलाता है।
चलिए ठीक है, याद रखिएगा ये पानी का ज़्यादा महत्व है इसमें, प्रकाश रहे चाहे नहीं रहे, उसको अंधेरे में रखिए ना वो अंकुर आ जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे आ गया, श्वसन मूल पाई जाती है। देखिए श्वसन मूल कहने का मतलब मूल यानी कि जड़, ये जड़ का भाग है, श्वसन जड़ किस में पाया जाता है, ये एक जड़ का प्रकार है दोस्तों। ठीक है, तो ये किस में पाया जाएगा? ऑप्शन नंबर ए है पान में, ऑप्शन बी है सिंघाड़ा में, ऑप्शन नंबर सी है मक्का में, ऑप्शन डी है जूसिया में। कौन सा पौधा में दोस्तों श्वसन मूल पाई जाती है? तो चलिए जी, क्या होगा राइट आंसर? तो देखिए यहाँ पे श्वसन मूल है ना, तो ये पाया जाता है दोस्तों जूसिया में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट है। ठीक है, क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता सेवन, ठीक है, यहाँ पे क्या आ गया, ये सिक्स हो गया, अब सेवन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है फूल गोभी में खाने योग्य भाग है। जो फूल गोभी आप लोग जानते हैं ना, मार्केट में बिकता है ठंडा के समय में, तो वो खाने योग्य कौन सा भाग होता है? ऑप्शन नंबर ए फल, ऑप्शन बी पुष्पक्रम, ऑप्शन नंबर सी है वृक्ष, ऑप्शन नंबर डी है कलिका। कौन सा भाग हम लोग फूलगोभी का खाने में यूज करते हैं? तो चलिए दोस्तों राइट आंसर देखिएगा सभी लोग, फूलगोभी में खाने योग्य भाग कौन सा है? तो वो होता है पुष्पक्रम। देखिए यहाँ पे इसका नाम से पता लग रहा है फूल गोभी, फूल है गोभी, फूल यानी कि फूल आ गया तो उसका पुष्प को भी हम लोग कर कहते हैं, तो पुष्पे वाला भाग ना खाएंगे, फूल गोभी है ये तो फूले वाला भाग ना खाएंगे जी। हाँ जी, तो ऑप्शन नंबर बी वाले का राइट है, बहुत अच्छा, यही राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों जो फूलगोभी होता है ये ठंडा के समय में ही मिलता है, तो इसका ये जो सब्जी है ये शीतोष्ण कटिबंध की सब्जी है। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? शीतोष्ण। ठीक है, यहाँ पे इसको हम लोग कहते हैं शीतोष्ण, रुक जाइए फिर से लिख दें, शीतोष्ण कटिबंध की सब्जी कहा जाता है। ठीक है, और ये दोस्तों ठंडा एवं नम जलवायु में सबसे अच्छा माना जाता है। जहाँ पे जिसकी जैसे कि जैसे जहाँ पे मौसम ठंडा एवं नम जलवायु वाला रहेगा ना, वहाँ पे फूलगोभी की खेती ना बहुत ही ज़बरदस्त होवेगा। ठीक है, और अधिक मात्रा में भी उपज होगा, याद रखिएगा। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर एट कहता है दोस्तों, किसी पेंडुलम की लंबाई दुगनी कर देने पर उसका आवर्त काल होगा। देखिए ये क्वेश्चन आपको फिजिक्स में मतलब कि paramedical में लगभग लगभग पूछता ही पूछता है। यहाँ पे दुगना कर देगा, चार गुना कर देगा, पाँच गुना कर देगा, छः गुना कर देगा, लेकिन क्वेश्चन का सेंस वही रहता है।
चलिए ऑप्शन नंबर पढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर ए है चार गुना बढ़ जाता है, ऑप्शन नंबर बी है दो गुना बढ़ जाता है, ऑप्शन नंबर सी है वही रहेगा, ऑप्शन नंबर डी है टू रूट टू गुना बढ़ जाएगा। क्या हुआ, जब पेंडुलम की लंबाई बढ़ाएंगे, देखिए इसका व्यंजक होगा, व्यंजक आप सब लोग याद करिएगा ना तो आसानी से निकल जाएगा। बताइए पहले आप सभी लोग, तब मैं बताता हूँ। हाँ जी, तो चलिए दोस्तों क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो वो हो जाएगा option number D root two गुना बढ़ जाएगा। अब कैसे बढ़ेगा रूट टू गुना, देखिए मैं दिखाता हूँ आप सभी को। चलिए तो देखिए सबसे पहले आप सभी को तो व्यंजक होना चाहिए। जो आवर्तकाल का पहला व्यंजक होता है वो होता है two pi root under L by G, ठीक है, ये होता है एल बाई जी। तो आप सभी को यहाँ पे क्या करा, पेंडुलम की लंबाई बढ़ाने के लिए करने दुगना कर रहे हैं, तो टी बराबर two pi root under two L by G, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हुआ। तो यहाँ पे देखिए टी बराबर हम लोग लिख सकते हैं रूट टू गुने गुने ब्रैकेट में, यहाँ पे देखें ब्रैकेट में फिर क्या लिख देंगे two pi root under L by G कह सकते हैं, क्योंकि रूट टू को बाहर कर दिया यहाँ से और root L by root G, तो ये तो अलग हो गया। तो इसको अब हम लोग क्या करें, इस पूरे को यहाँ पर से देखो टी कहते हैं, तो कितना गुना हो गया, इसको नया वाला टी वन कह देते हैं। तो टी वन जो बराबर होगा दोस्तों वो रूट टू गुने पुरनका के बराबर होगा। तो वही कहता है कितना गुना बढ़ गया, तो रूट टू गुना बढ़ गया ना, आ गया ना रूट टू। इस तरीके से अगर वही कह देता, अगर वही कहता कि लंबाई चार गुनी है तो आपकी यहाँ पे चार से मल्टीप्लाई करते हो तो आपकी क्या हो जाता है, दो गुना हो जाता है, क्योंकि चार का रूट होता है कितना, दो, तो यहाँ पर से दो हो जाता। बस सिंपल बात है, नॉलेज लगाने की बात है, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा आपका सारा क्वेश्चन बनेगा, बस समझते चलिएगा। चलिए जी अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दोस्तों कहता है सोडियम को जल में, ठीक है यहाँ पे गलत हो गया, जल में डालने पर निम्न में गैस निकलती है। निम्न में से कौन सी गैस निकलती है जल में डालने पर? Option number A hydrogen, option number B oxygen, option number C है nitrogen, option number D ammonia. क्या हुआ राइट आंसर, जल्दी से बताइए आप सभी लोग कमेंट करके। सोडियम को जल में जब डालते हैं तो कौन सी गैस मुक्त होती है? हाँ जी, बहुत अच्छा, हाँ जी ऑप्शन नंबर ए वाले का सही है, बहुत अच्छा, ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन ही होगा, ठीक है। क्या होगा दोस्तों? हाइड्रोजन होगा। जब हम लोग सोडियम को जल में डालते हैं ना, तब हाइड्रोजन गैस ही मुक्त होती है, ठीक है। और आप सभी को बता दूं कि जो सोडियम है ना, वो प्रकाश वैद्युत गुण रखता है, ठीक है। सोडियम में क्या है? प्रकाश वैद्युत गुण होता है, इसीलिए इसीलिए मालूम है सोडियम को प्रकाश विद्युत सेल में उपयोग किया जाता है। जब प्रकाश विद्युत सेल बनाया जाता है ना, तो उसमें यूज करते हैं सोडियम का, ठीक है। याद रखिएगा इस सब बात को। मान लीजिए क्वेश्चन आ जाएगा कि प्रकाश विद्युत वैद्युत सेल में किसका उपयोग करते हैं, ऑप्शन में रहेगा सोडियम, मैग्नीशियम, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। तब क्या बताइएगा, आप सभी को पता होना चाहिए। हाँ जी, हाइड सबको क्या मारिएगा, तो सब लोग सोडियम मारिएगा। चलिए आगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन कहता है बेडिलेआइट, ठीक है, बेडिलेआइट अयस्क है। बेडिलेआइट किसका अयस्क है? ऑप्शन नंबर ए है एल्यूमिनियम, ऑप्शन नंबर बी है लोहा, ऑप्शन नंबर सी है पारा, ऑप्शन नंबर डी है जिरकोनियम। देखिए इसी टाइप से क्वेश्चन आता है साइंस में और कहते हैं सभी लोग कि लेवल हार्ड हो गया है। तो लेवल हार्ड होता है, मगर जब पढ़ लीजिएगा तो आपको आसान लगने लगेगा, तब कहिएगा कि सर लेवल हार्ड नहीं आसान है, ठीक है। बस पढ़ने की देर है, पढ़ लीजिए, सब कुछ हो जाएगा। हाँ जी बहुत अच्छा, क्या हो जाएगा राइट आंसर? देखिए बेडिलाइट जो दोस्तों अयस्क है वो किसका है, तो वह जिरकोनियम का। हाँ जी ऑप्शन नंबर डी वाले का राइट है, बहुत अच्छा, जिरकोनियम हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। याद रखिएगा, जिनको नहीं पता वो लोग याद करते चलिए। जिरकोनियम किस, जिरकोनियम का अयस्क क्या होता है, तो बेडिलाइट होता है। और इसी का नाम दूसरा मालूम है क्या है, इसी का दूसरा नाम या बेजी, ठीक है, बेजीलाइट भी रहेगा ना, तो आप लोग इसको टिक करिएगा जिरकोनियम में। जिरकोनियम का अगर अयस्क पूछे तो बेजीलाइट या बेडीलाइट, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। अगर बात करें जिरकोनियम की, जिरकोनियम के बारे में बता दूं आप सभी को तो क्लो क्लोप्रोथ, ठीक है, क्लोप्रोथ सत्रह सौ नवासी ईस्वी में दोस्तों जिरकोनियम तत्व की खोज किए थे, ठीक है, जिसकी परमाणु संख्या, जिरकोनियम की परमाणु संख्या कितनी होती है, क्वेश्चन आ जाएगा तो चालीस होती है, याद रखिएगा। हर तरीके से तैयारी रखना है दोस्तों, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए आप सभी लोग कि जिरकोनियम की खोज कब और किसने किया, इसका परमाणु संख्या कितना होता है, ये सब नोट करते चलिएगा। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा रखने के लिए प्रयुक्त गैस है। रेफ्रिजरेटर में दोस्तों हम लोग जल में जल को बर्फ बनाते हैं ना, फ्रिजवा, फ्रिजवा में, फ्रिजवा नहीं पता है, फ्रिज में, फ्रिज में क्या करते हैं हम लोग, बोतल लेते हैं, पानी भरते हैं और डिफ्रीजर में डाल देते हैं, बर्फ जम जाता था और इसी को लेकर के जाते थे स्कूल में।
तो उस किस गैस के कारण क्या होता था, बर्फ जम जाता था। किस गैस के कारण जल हमारा बर्फ में कन्वर्ट हो जाता था? Option number A chlorine, option number B है oxygen, option number C hydrogen, option number D ammonium. मालूम है पहले हम लोग बहुत कुछ करते थे, मालूम है डिफ्रीजर में रख देते थे, आइसक्रीम जमाते थे रसना को घोर करके, बहुत मजा आता था पहले। लेकिन वो जमता कैसे था ये कभी सोचे नहीं ना है। अब सोचिए कौन सा गैस उसको क्या करता है, लिक्विड से सॉलिड स्टेट में बदल दे रहा है जल को। हाँ जी बहुत अच्छा, हाँ जी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अमोनिया के कारण। ठीक है, किसके कारण जी? अमोनिया के कारण होता है। अमोनिया क्या करता है, जल को, जल को, जल को बर्फ में बदल देता है। ठीक है, ठंडा हो जाता है पानी, किसे कह सकते हैं ये ठंडा भी रखता है। और आप सभी को बता दें कि जल कितना डिग्री पर, जल कितना डिग्री पर, कितना ताप पर, ताप पर जमता है, जल्दी से बताइए तो आप सभी लोग, कितना ताप पर जमता है, कितना डिग्री सेल्सियस पर, जल्दी से बताइए कितना डिग्री सेल्सियस है। हाँ जी जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है। ठीक है, जल जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है। और वही पूछ दे कि उबलता कितना है, तो बावन डिग्री सेल्सियस पे, याद रखिएगा बावन डिग्री सेल्सियस पे उबलने लगता है, एकदम खोलने लगता है। ठीक है, चलिए जी क्वेश्चन नंबर बारह आपके स्क्रीन पे आ गया, कहता है प्याज लहसुन में गंध निम्न तत्व के कारण आती है। प्याज और लहसुन में किस तत्व के कारण गंध आने लगती है? Option number A sodium, option number B है पोटेशियम, ऑप्शन नंबर सी है क्लोरीन, ऑप्शन नंबर डी है लिथियम। जल्दी से बताइए आप सभी लोग आंसर। तो चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर देखते हैं। जो प्याज और लहसुन में गंध का, गंध आने का कारण है वो कौन सा तत्व का कारण है, तो वो है option number B potassium right answer होगा। हाँ जी, जो लोग ऑप्शन नंबर बी बता रहे हो ना पोटेशियम, उनका राइट है। ठीक है, पोटेशियम, पोटेशियम के कारण ही प्याज और लहसुन में गंध आता है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पे कहता है शुष्क सेल में विध्रुवक का कार्य करता है। विध्रुवक का कार्य कौन करता है? ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि ध्रुवक। ध्रुवक कहने का मतलब प्लस माइनस, समझ रहे हो ना, एक पोल होता है प्लस का, एक पोल होता है माइनस का। तो इसमें जो काम करता है ये कौन सा काम करता है? ऑप्शन नंबर ए है सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन नंबर बी है sodium chloride, option number C है magnesium dioxide, option number D है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। जल्दी से बताइए आप सभी लोग।
हाँ जी, ऑप्शन नंबर सी वाले का राइट है जी, बहुत अच्छा। मैग्नीशियम डाइऑक्साइड दोस्तों क्या होता है, ध्रुवक का कार्य करता है। अब मान लीजिए शुष्क सेल है ना, शुष्क सेल है ना, तो याद रखना शुष्क सेल का दूसरा नाम क्या होता है मालूम है, जिंक बैटरी कहते हैं, ठीक है, जिंक बैटरी भी इसको कहते हैं। जिंक के बर्तन में ये रखा होता है और इसमें जो विध्रुवक का कौन सा कार्य करता है, तो मैग्नीज डाइऑक्साइड, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों कहता है पराध्वनिक, ठीक है, पराध्वनिक विमानें यानी कि सुपरसोनिक प्लेन्स की चाल कितनी होती है। सुपरसोनिक प्लेन्स की दोस्तों चाल कितनी होती है, ऑप्शन नंबर ए ध्वनि की चाल के बराबर, ऑप्शन नंबर बी ध्वनि की चाल से अधिक, ऑप्शन नंबर सी ध्वनि की चाल से कम, ऑप्शन नंबर डी कुछ भी हो सकता है। क्या होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो चलिए देखिए आप सभी लोग, पराध्वनिक विमान यानी कि सुपरसोनिक प्लेन्स होता है दोस्तों, उसकी जो चाल होती है ना वो ध्वनि से भी अधिक होती है। ध्वनि की जो चाल होती है ना उससे भी अधिक होती है। आप पूछे कि कितना होता है सर, इसका कितना होता है, तो देखिए इसका मैं बता रहा हूँ सुपरसोनिक का वो होता है 1235 किलोमीटर पर हावर, ठीक है, ये पर हावर होता है। और वही हम लोग इसकी बात करें, इसका जो वायु में होता है वो होता है तीन सौ तैंतीस, तीन सौ तैंतीस पैंतीस के करीब होता है, तो पैंतीस हम लोग लेकर के चलते हैं मीटर पर सेकेंड। एक सेकेंड में दोस्तों ये तीन सौ पैंतीस किलोमीटर, तीन सौ पैंतीस मीटर तक ट्रेवल करता है एक सेकेंड में ध्वनि। और यही एक घंटा में ये 1235 किलोमीटर के अप्रॉक्स चलता है। तो सोच लीजिए ध्वनि से भी अधिक चलता है। तो इसीलिए परासोनिक बहुत ही खतरनाक है, इसको हम लोग लड़ाकू विमान में भी इसका यूज किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 कहता है, देखिए क्वेश्चन नंबर 15 कहता है खुराक में प्रोटीन की अत्यधिक कमी से निम्नलिखित में कौन सी बीमारी हो सकती है। देखिए यानी कि खाने में यदि प्रोटीन की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, यानी प्रोटीन न के बराबर ले रहे हैं, बहुत अत्यधिक करने का मतलब न के बराबर ले रहे हैं, तो कौन सी बीमारी हमें हो सकती है। ऑप्शन नंबर ए है मधुमेह, ऑप्शन नंबर बी है कैंसर, ऑप्शन नंबर सी है क्वाशियोरकर, ऑप्शन नंबर डी है अमीबा यसिस। कौन सा बीमारी होगा? हाँ जी बहुत अच्छा, क्या होगा दोस्तों, देखिए जिनको नहीं पता है वो लोग जान लेंगे, और जो लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे हो ना क्वाशियोरकर, ठीक है, बहुत अच्छा उनका राइट है, यही राइट आंसर होगा। और देखिए ये तो पहला बीमारी है ना, एक दूसरा भी बीमारी है यहाँ पे मरास, ठीक है, मरासमस, ठीक है, ये भी बीमारी है जो कि प्रोटीन के अत्यधिक कमी के कारण होता है। ये सब बीमारी में क्या होता है मालूम है, जिस जो मतलब कि इस रोग से ग्रसित बच्चा होगा ना, उसका हाथ पैर क्या हो जाता है, दुबला हो जाता है और पेट बाहर की ओर निकल जाता है। कहने का मतलब एक तरह से कह सकते हैं कुपोषण का शिकार भी, क्योंकि दुबला पतला उसमें कुपोषण का भी शिकार में होता है, तो वो कुपोषण वाले में होता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, पेट बाहर निकल जाता है, पूरा शरीर एकदम दुबला पतला होने लगता है। ये सभी इन दोनों बीमारियों में होता है क्योंकि प्रोटीन की कमी होती है। इसको ठीक करने के लिए हमें प्रोटीन लेना पड़ेगा, अंडा खाना पड़ेगा, दूध पीना पड़ेगा, ये सब, ठीक है। तो दोस्तों आप सभी को कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर जरूर करिए। आप सभी लोग लाइक और शेयर नहीं करते यार। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।